Hello student, welcome to Study of Commerce. तो जैसा कि आपको पता ही है कि हम लोग class 11 की business स्टडीज़ वाली बुक डिस्कस कर रहे हैं, तो उसमें चैप्टर 5 अभी तक मैं अपलोड कर चुकी हूँ और ये आपका Chapter 6 होगा, ठीक है। Chapter 6 social responsibility of business and business ethics. तो इस एक चैप्टर वीडियो में मैं ये पूरे चैप्टर को कवर करने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। तो वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप commerce के स्टूडेंट हो या फिर आप commerce के किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो, तो मैं आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प करने की कोशिश करूंगी, ठीक है। और अगर आप मुझे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो हमारा जो चैप्टर है वो क्या है, social responsibilities of business and business ethics. तो सबसे पहले हम इसका नाम ही समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला क्या है, सोशल, यानी कि ये समाज की बात करेगा, सोसाइटी की बात करेगा, ठीक है। उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि ये सोशल सामाजिक जिम्मेदारियों की बात करेगा, यानी Social Responsibility की बात करेगा कि हमारी business के प्रति क्या Social Responsibility बनती है। अगर हम business कर रहे हैं, समाज में रह करके कोई business कर रहे हैं, तो हमारी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। ऐसा ना हो कि हमारे business से किसी को नुकसान हो, ठीक है, समाज को दिक्कत हो, पॉल्यूशन फैले। तो इन सारी चीजों के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे या इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करेंगे business के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो सबसे पहले इसका डेफिनेशन समझते हैं या मीनिंग समझते हैं। तो social responsibility of a business refers to its obligation to take those decisions and perform those actions which are desirable in terms of the objectives and values of our society. यानी कि Social Responsibility of business का मतलब हो गया कि हम उन सारी ऑब्लिगेशंस को या उन सारे डिसीजंस को लें जो हमारी सोसाइटीज की वैल्यूज को, सोसाइटीज के ऑब्जेक्टिव्स को हार्म ना पहुंचाए, ठीक है। यानी हम ऐसे एक्शंस को परफॉर्म करें जो कि डिजायरेबल हो हमारी सोसाइटीज के लिए, वैल्यूज को हम ध्यान में रखते हुए सोसाइटी की कोई भी काम करें, ठीक है। तो I hope आपको इसका मतलब समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम समझते हैं काइंड ऑफ Social Responsibility. तो अगर हम Social Responsibility के काइंड्स की या टाइप्स की बात करें तो ये मेन 4 टाइप्स के होते हैं। पहली आपकी इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी, दूसरी आपकी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी, तीसरी आपकी एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी और चौथी आपकी डिस्क्रिशनरी रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो पहली जो है वो इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके नाम से ही क्लियर है कि इकोनॉमी की बात करेगा ये, यानी कि हम अगर सिंपल वर्ड्स में समझें तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि business हमारा क्या होता है, business हमारा एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी इसलिए क्योंकि हम business करते हैं कुछ मोटिव से कि हमें कुछ प्रॉफिट अर्न होगा। मेन मोटिव हमारा क्या होता है business करने का कि हम प्रॉफिट अर्न कर सकें, ठीक है। तो ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। तो अगर हम business में प्रॉफिट ही नहीं अर्न कर पाएंगे तो खाली समाज या सोशल समाज की जिम्मेदारियों को ही निभाते रह जाएंगे, तो business हमारा वो कहलाएगा ही नहीं, ठीक है। तो ये हमारी एक इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ठीक है। चलिए समझ लेते हैं।
अब business enterprises is basically an economic entity. तो business हमारा एक इकोनॉमिक एंटिटी होती है। Therefore its primary social responsibility is economic. तो इकोनॉमिक के प्रति हमारी यानी हमारी इनकम के प्रति मेन Social Responsibility बनती है कि हम ऐसे गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करें सोसाइटी में जिसको सोसाइटी की भी जरूरत हो और उसको बेच करके हमें प्रॉफिट भी business में मिल सके, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है वो हमारी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके नाम से ही क्लियर है कि लीगली हम किस चीज, किन चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ठीक है। तो every business has a responsibility to operate within the laws of the land, यानी कि हम लैंड के लॉज को फॉलो करते हुए ही business करें, ऐसा ना हो कि हम इलीगल काम करने लगे, ठीक है। तो लीगल जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जिनके बियॉन्ड हम जा ही नहीं सकते, उनको हमें करते रहना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब इसमें बात हो रही है ethics की कि हम अपने ethics को फॉलो करें। These includes the behaviour of the firm that is expected by a society but not codified in law. तो ऐसे बिहेवियर की बात हम कर रहे हैं जो कि सोसाइटी हमसे एक्सेप्ट, एक्सपेक्ट करती है, ठीक है। वो लॉ में नहीं लिखा है कि हमको ऐसे बिहेव करना है कंज्यूमर के साथ, लेकिन ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमारे यहाँ कोई सामान खरीदने आया है तो हम उसके साथ अच्छा बिहेव करें, ठीक है। ये कहीं लॉ में नहीं लिखा हुआ है, ये हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो यही क्या कहलाएगी, एथिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहलाएगी। For example, respecting the religious sentiments and dignity of a people will advertising for a product. यानी कि हम किसी प्रोडक्ट के लिए एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं या कोई भी प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो हम लोगों के सेंटिमेंट्स को, उनके रिलीजन को ध्यान में रखते हुए ही प्रोडक्ट को बनाएँगे, ऐसा ना हो कि हमारी वजह से कोई हर्ट हो, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी डिस्क्रिशनरी रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब ये ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं जिनके लिए कोई भी, अ, बिजनेसमैन मतलब उसके लिए कंपलसरी नहीं होता है इसको करना, ये उसके, उसके ऊपर निर्भर करता है कि वो कितना करना चाहता है, ठीक है। तो this refers to a purely voluntary obligations. ये वॉलेंट्री ऑब्लिगेशंस होती हैं इंटरप्राइजेस की कि वो एज्यूम करती हैं कि वो प्रोवाइड करेंगी चैरिटेबल कंट्रीब्यूशन, यानी कुछ चैरिटी वगैरह देंगी, कुछ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की हेल्प करेंगी, कुछ पीपल जो अर्थक्वेक या फ्लड में, अ, नुकसान हुआ है, जिनको इफेक्ट हुआ है, उनकी हेल्प करेंगी। तो ये सब उनकी अपनी चॉइस पे निर्भर करता है, ये कंपलसरी नहीं होती, ठीक है। तो I hope आपको, अ, फोर टाइप्स की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज या Social Responsibilities होती है उनका मतलब क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम समझते हैं social responsibility towards different interested groups. अब वो ग्रुप्स जिनके लिए Social Responsibility जैसी है उसके बारे में हम समझते हैं। तो पहली हमारी responsibility towards the share holders और ओनर्स। तो हमारे जो, अ, ओनर्स या शेयर होल्डर्स हैं या जो business के मालिक हैं उनके प्रति हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है?
तो पहला बोल रहा है कि provide a fair return to share holders और ओनर्स। तो जो शेयर होल्डर्स या ओनर्स हैं जो हमारे यहाँ इनकम लगा रहे हैं, अपनी कैपिटल लगा रहे हैं, उनको एक फेयर रिटर्न हम प्रोवाइड कर सके, ये हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, ठीक है। Provide regular accurate and full information of the business. तो जो भी business हमारा चल रहा है उसका एक रेगुलर और एक एक्यूरेट उनको इंफॉर्मेशन पूरी business की मिलनी चाहिए, ठीक है। ये भी एक हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है क्योंकि वो भी एक business के ओनर ही है, तो उनको हमें सारी चीजें खुल के बतानी चाहिए, सच बताना चाहिए और पूरी इंफॉर्मेशन देनी चाहिए, कोई चीज छुपानी नहीं चाहिए। नेक्स्ट है आपकी providing information regarding future plan. Future plans के लिए भी हमें उन्हें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द कंज्यूमर। अब कंज्यूमर के प्रति हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, तो सीधी सी बात है कि हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमारे यहाँ जो कंज्यूमर आ रहे हैं उनको हम फेयर रेट चार्ज करें किसी भी गुड्स का और अच्छे से अच्छा गुड्स प्रोवाइड करें, ठीक है। Provide good quality product at reasonable cost, यानी कि कम पैसों में अच्छा सामान हम उनको दे सकें, ठीक है। Take proper precaution against adulteration, poor quality, lack of desired services और कर्टेसी टू कस्टमर। हम उन्हें पुअर क्वालिटी के प्रोडक्ट ना दें, ठीक है। हम प्रिकॉशंस का ध्यान रखें, डिजायर डिजायर्ड सर्विसेज ही दें उन्हें, ठीक है। तो ये ये सारी चीजें हैं जो कि हमारे कस्टमर के लिए जरूरी है। Ensure regular supply of goods, goods को रेगुलर हम सप्लाई करते रहे। नेक्स्ट है हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द वर्कर्स. अब वर्कर्स के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है? वर्कर्स के प्रति ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उन्हें एक हेल्थी वर्किंग कंडीशन प्रोवाइड करें, ठीक है। एक इन्वायरमेंट जो कि हेल्थी हो वो ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें, ऐसा ना हो कि हम उन्हें ऐसी जगह काम करने के लिए रख लें जहाँ पे आदमी सांस भी ना ले सके, ठीक है। Providing opportunities to workers for meaningful work, उनको अच्छी अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड कर रहे हैं। Providing fair wages and fair deals, उनको वेजेस भी फेयर दें, ऐसा ना हो कि काम उनसे ज्यादा लें और पैसे उनको कम दें। उनको समय समय पे हम मोटिवेट करने के लिए इंसेंटिव्स भी देते रहे, यानी कि उनकी सैलरी के अलावा कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी उनको देते रहे, ठीक है। तो ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती हैं। नेक्स्ट है हमारी responsibility towards the government and community. अब गवर्नमेंट के प्रति हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है? सबसे पहली तो यही कि हम उनके लॉज का रेस्पेक्ट करें, ठीक है। नॉट टू क्रिएट पॉल्यूशन, हम पॉल्यूशन ना क्रिएट करें। To pay taxes regularly and honestly, हम ईमानदारी से और नियम अनुसार जो है टैक्स पे करते रहे, ऐसा ना हो कि टैक्स की चोरी कर रहे हो, ठीक है। To behave as a good citizen, हम एक एज अ गुड सिटीजन अच्छे आदमी की तरह बिहेव करें। तो ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा business ethics, ठीक है। business ethics तो बहुत छोटा सा ही उसमें दिया हुआ है और इस चैप्टर में पॉल्यूशन की भी बात हुई है कि पॉल्यूशन क्या होता है, कितने तरह के एनवायरमेंटल पॉल्यूशन होते हैं। तो मुझे लगा वो आप लोग पढ़ लेंगे, अगर आप लोगों को पढ़ने में उसे कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उस पर भी एक वीडियो डाल दूंगी, ठीक है। चलिए देखते हैं business ethics. तो business का मतलब आपको पता ही है कि business एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें हम एक इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है जिसमें हम प्रॉफिट अर्न करने के पर्पज से रेगुलरली कोई काम करते हैं, वही क्या कहलाता है, business कहलाता है। अब हम ethics की बात करें तो ethics हमारा सिंपली वो रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं, ठीक है, वो रूल्स रेगुलेशंस या गाइडलाइंस होती हैं जो कि हमें business में फॉलो करना होता है। तो ethics अगर, अगर कोई पूछे आपसे कि ethics क्या होता है, तो ethics वो होते हैं जो रिटर्न रूल्स और रेगुलेशंस आपको लिख के दिए होते हैं business में, वही क्या कहलाते हैं, business के ethics कहलाते हैं, ठीक है। चलिए समझते हैं। The word ethics has its origin in the Greek word ethics. तो ethics वर्ड हमारा ग्रीक वर्ड से आया है, ethics जिसका मतलब होता है करेक्टर, ठीक है, नॉर्म्स, आइडियल्स और morals prevailing in a group और सोसाइटी। तो ethics is concern with what is right and what is wrong in human behaviour. तो हम बात करें तो हमारे अंदर क्या चीज सही और क्या गलत है हमारे बिहेवियर में, वही क्या कहलाता है, ethics कहलाता है। Judged on the basis of a standard form of conduct behavior of individual as approved by the society in a particular field of activity. तो सोसाइटी के द्वारा जो बिहेवियर जजेबल है, ठीक है, राइट है, उसी के अकॉर्डिंग उसको जज किया जाता है, ठीक है। तो अगर हम ethics की बात करें तो वो ह्यूमन बिहेवियर्स है कि क्या सही है क्या गलत, ठीक है। चलिए देखते हैं। For example, following fair trade practices, charging fair prices, fair prices charge करना, giving fair treatment to workers, earning reasonable profit, ये सब हमारे business के ethics कहलाते हैं, ठीक है। चलिए अब इनके बेनिफिट्स को समझते हैं। तो हमारी business इमेज जो है वो इम्प्रूव हो जाती है अगर हमारे ethics अच्छे हों, ठीक है। पब्लिक कॉन्फिडेंस भी आता है और लोगों को हम पे ट्रस्ट भी होता है। ग्रेटर सक्सेस, और सीधी सी बात है जब हम सोसाइटी में रह के सोसाइटी के अकॉर्डिंग बिहेव करेंगे, ठीक है, अच्छा बिहेव करेंगे तो हमारा कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, ठीक है, ट्रस्ट भी हमारा, लोगों हम पे आसानी से ट्रस्ट भी करेंगे और हम सक्सेस भी हो पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा एलिमेंट ऑफ business ethics. अब हम एलिमेंट की बात करते हैं। एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए मैंने इनको रेड कलर से रखा है, ठीक है, क्योंकि एलिमेंट्स अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो पहला जो पॉइंट है टॉप मैनेजमेंट कमिटमेंट। तो अगर हम टॉप मैनेजमेंट की बात करें तो टॉप मैनेजमेंट का क्या कमिटमेंट होता है business के प्रति। तो सीधी सी बात है, टॉप मैनेजमेंट कौन होता है? अगर हम एक स्कूल का एग्जांपल लें तो स्कूल में जो मैनेजर होता है वही क्या कहलाता है, टॉप मैनेजमेंट में आता है, ठीक है। और अगर हम प्रिंसिपल की बात करें तो प्रिंसिपल हमारा मिडिल मैनेजमेंट में आता है। और अगर हम स्कूल के टीचर्स की बात करें तो वो हमारे लोअर मैनेजमेंट में आ जाते हैं। तो जो हमारा टॉप मैनेजमेंट होता है उसी के अकॉर्डिंग स्कूल में सारे चेंजेस होते हैं, क्योंकि मैनेजमेंट की बिना परमिशन के प्रिंसिपल कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। तो top management has a crucial role in guiding the entire organisation towards the ethically upright behaviour. तो टॉप मैनेजमेंट का मेन रोल होता है सारे बिहेवियर्स का कि प्रिंसिपल कैसे बिहेव कर रहा है, टीचर कैसे बिहेव कर रहा है, क्योंकि बिना मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग कोई वहां पे बिहेव नहीं कर सकता, ठीक है। मैनेजमेंट जैसा चाहेगा वैसी चीजें वहां पे होंगी। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है टॉप मैनेजमेंट किसी भी business के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा पब्लिकेशन ऑफ अ कोड। अब कोड की बात करें तो कोड क्या होते हैं कि जो हमारे रूल्स और रेगुलेशंस business के हैं, जो रिटर्न लिखे होते हैं, वही क्या कहलाते हैं, कोड्स कहलाते हैं, ठीक है। तो कोड जो रूल्स और रेगुलेशंस है उनको फॉलो करना ही क्या कहलाता है, पब्लिकेशन ऑफ अ कोड कहलाता है। नेक्स्ट है हमारा establishment of a compliance mechanism. अब एस्टेब्लिशमेंट का मतलब हो गया कि ये जो रूल्स और रेगुलेशंस लिखे हुए हैं उनको top management, middle management, lower level सब फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, ये सारी चीजें देखना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा involving employees at all levels. अब इसमें क्या रहा है कि एम्प्लॉयज का ऑल लेवल्स में इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, ठीक है। कोई भी डिसीजन अगर टॉप मैनेजमेंट दे रहा है तो उसको मिडिल मैनेजमेंट से भी डिस्कस करनी चाहिए, लोअर लेवल पे भी डिस्कस करना चाहिए। इससे क्या होगा, एम्प्लॉयज मोटिवेट भी होंगे और अच्छे से अपना हंड्रेड परसेंट देंगे भी business को। तो एम्प्लॉयज का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए सभी लेवल्स पे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मेजरिंग रिजल्ट। तो ये सारे प्रोसेस होने के बाद रिजल्ट भी लास्ट में मेजर किए जाते हैं। तो ये पांच मेन एलिमेंट्स होते हैं business ethics के। तो मैं फिर से रिवाइज कर देती हूँ। पहला है आपका टॉप मैनेजमेंट का क्या कमिटमेंट है, दूसरा है हमारा कि जो कोड या रूल्स और रेगुलेशंस है उनको पब्लिक पब्लिकेट करना यानी पब्लिसाइज करना, तीसरा है हमारा उन रूल्स और रेगुलेशन को सब फॉलो कर रहे हैं कि नहीं इसको देखना, चौथा है हमारा involving employees at all levels, सभी लेवल्स पे एम्प्लॉयज को इन्वॉल्व करना, पांचवा है हमारा जो भी रिजल्ट है उसको मेजर करना, ठीक है। तो आई होप आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम एक थॉट देख लेते हैं। कह रहा है we are defeated not by the challenges outside but by the weakness within us, यानी कि हम अपने अंदर की कमजोरियों से हारते हैं, बाहर की चुनौतियों से नहीं। ध्यान दीजिएगा कि हम अपने अंदर की जो कमजोरियां हैं उनसे कहीं पे भी हार सकते हैं, लेकिन बाहर की चुनौतियों से हम कभी हार नहीं सकते। अगर हमने अपने अंदर डिसाइड कर लिया कि ये चीज हम कर लेंगे तो वो डेफिनेटली हम कर सकते हैं, ठीक है। तो मेन हमारे अंदर का बहुत बड़ा रोल होता है कि हमने क्या सोच रखा है। अगर हम सोच लेंगे तो किसी भी चुनौती को हम जीत सकते हैं, किसी भी चुनौती से हम बाहर निकल सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो सम, आपको चैप्टर समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे के और वीडियोस देखने के लिए। और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching.